Hello Everyone, Welcome To Our New Topic तो जैसे कि हम सेफटी के बारे में बढ़ रहे हैं, फैक्ट्री एक्ट्स के बारे में बढ़ रहे हैं, फैक्ट्री आट्स के बारे में जान रहे हैं, तो इसका हमने अभी कौन से चैप्टर उठाय ओढ़ा है, चैप्टर थर्ड जो कि हैल्थ से रिडेटर है यह पूरा जो section है इसमें सिर्फ health के बारे में बतायागा है occupational health के बारे में देखिया अगर किसी work place पर work चल रहा है तो वहाँ cleaning लेस्ट नहीं होगे cleaning नहीं की जाएगी industrial hygiene नहीं की जाएगी तो क्या होगा occupational health नतलब जितने भी workers हैं employees हैं उन सब की health पे effect पड़ेगा ठीक है वह प्रॉपर ventilation नहीं होगा तो जो भी industry है जहाँ manufacturing चल रही है जो plant है वहाँ पर जादा heat हो रही है temperature हाई हो रहा है तो वहां के जितने भी implies हैं उनको occupational health पे उनकी effect पड़े गई पड़ेगा है तो हमने जो जितने भी अभी तीन sections पड़ चुके हैं section 11, 12, 13 है न तो उनके उनमें यही बताया गया था कि हम किस तरीके से temperature maintain कर सकते हैं ventilation प्रॉपर लग सकते हैं है न अब बात करेंगे section 14 की तो section 14 में बताया गया है dust and fumes ठीक है dust and fumes जो है वो पता रहा है कि आपको यहां पे जितनी भी dust है वहां पे जो fumes निकल रही है जिनको inhale करने से आपको disease हो सकती है तो आपको ऐसी जगह पे गर work कर रहे हैं तो आपको mask पहनना है पीपीज वेर करनी है exhaust क्योंकि देखिए fumes जो है वो आप किस तरीके से बहार निकल सके लिए dust के लिए आपने mask पहन लिया पर fumes के लिए आप exhaust fence लगा सकते हैं जिससे कि वो fumes जो है वो बहार निकल सके ठीक है इस तरीके से dust fumes और जो other impurities रहती हैं जिनको हमें inhale करने से बचना है तो उनके लिए हम section 14 के अंदर ये बताया गया है कि dust and fumes से आप कैसे बच सकते हैं dust and fumes के अंदर आप क्या क्या एप्लाइंसे यूज कर सकते हैं क्या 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 आप पर्पस क्या है में में पर्पस यही है कि आप occupational health को कहीं न कहीं बचा सकें ठीक है तो dust and fumes से बचने के लिए यहां पर आप exhaust fan लगा सकते हैं आपको marks तो वेर करना ही करना होगा इस चगाव ही पहले तर उसके बाद आप उसके अंदर वर्क कर सकते हैं तो fumes आप इस तरीके से बाहर निकाल सकते हैं और mask वेर करें और proper PPEs वेर करें जिससे कि इस तरी जड़स्टन फ्यूम से होने वाले जितने भी hazards हैं उनको आप avoid कर सके हटा सके eliminate कर सके उस workplace से ठीक है अब हम नेक् सब्सक्राइब कर सकते हैं तो उनके अंदर गवर्मेंट को यह रूज दिये गए हैं कि अगर आप कुछ भी आटिफीशियल यूमिडिफिकेशन यूज कर रहे हैं तो उनके अंदर आपका यह परपस है मतलब उनका में परपस क्या है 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 तो जो भी drinking water है उन सबसे आपको drinking water आप ठीक से ले पीनी का पानी अटलीस्ट आप वहीं से यूज करें जो drinking water है प्रॉपर water ट्रीट किया जाए आरोज वगेरा यूज किया जाए जिससे की water आपको clean मिल सके ठीक है तो पूरा जो factory act है उसमें सारे sections जितने भी हैं वो पूरे workers के लिए, employees के लिए, organization के लिए और organization से बाहर offside जो है उसके लिए बनाए गए हैं क्योंकि देखिए आगर occupation जैसे की मैंने कल भी बताया था अगर occupational health पे effect नहीं पड़ेगा तो हमारी productivity और quality भी अच्छी रहेगी और हमारा यही main motive होता है, safety का यही main motive है कि आप उन लोग को motivate कर सके occupational health के regarding safety के regarding जिससे की इस त अब देखिए, factory act के अंदर आप इतनी सारी बाते बताई गई है, safety related, health related, तो इन सारी चीजों को अगर आप देखते हैं कई ना कई तो आपको यह eliminate भी करने होंगे अपनी workplace हो, तो आप elimination के लिए क्या करेंगे, तो आप इसका एक procedure follow करेंगे, कि आप देखेंगे, समसे पहले आपको observe करना होगा सारी चीज़े, कि observation से पता चलेगा कि क्या क्या चीज़ें वहां ऐसी हो रही है, जिन पर आपको ध्यान देने की जरूरत है, अब किस तरीके से उसको eliminate करने के लिए जो भी company की policies है, उनके अंदर SOP बनाई गई है, उसके according आप work करेंगे, तो यह factory act के जि करनी ही होंगी, आपको safety से related और पूरा health से related, क्योंकि अपना main motive यह होता है, कि हम अपनी occupational health, जितने भी occupational health है, उनको हम protect कर सकें, और इसके लिए हमें training भी देनी पड़ती है, तो training अगर देंगे, तो क्या होगा, जितने भी employees हैं, उनको भी समझाएगा, कि safety कितनी important है, और सा चेक करनी की जिम्मदारी, safety department की होती है, कि इस तरीके से जितने भी sections है, या जो भी चीज़े follow की जा रही है, क्या वो follow हो रही है, क्या वो apply की गई है, है ना, तो ऐसा नहीं है, सिर्फ कि आपकी duty भाहीं खतम हो जाती है, कि आपने ऐसा ऐसा सारी चीज़े करवा दी, आपन से कोई भी उसको follow ना कर रहा हो, है ना, तो हमें इसके regarding भी training देनी होती है, जिससे की सारी चीज़े remember रहें सभी को, सभी को safety की जो value है, safety के बारे में, जो भी चीज़े है, सभी याद रहें, कि safety कितनी important है, और क्या-क्या स्टैप्स हैं, उनके safety से related के, जो छोटे-छोटे steps follow करके, किस तरीके से safety maintain करी जा सकती है, तो ये sections के बारे में, मैं आपको बताती जा रही हूँ, अभी section 15 हुआ है, health का, तो अभी इसके अंदर जितने भी sections है, सारे health से related है, कि आप कैसे health को maintain रख सकते हैं, workplace बहने वाले, दिखने में, टॉपिक ऐसा लगे का, क्या रही है, पर जब आप किसी workplace पे जाएंगे, तो ये छोटी-छोटी चीज़ें, बड़े-बड़े hazards कर देती है, बड़े-बड़े unsafe conditions कर देती है, तो इस तरीके से हम छोटी-छोटी चीज़ों को जब point out करेंगे, तब ही हम आगे अपनी safety को maintain रख पाएंगे, तो ये आज मैंने आप को section 14-15 के बारे में बताया, so thank you